Hello friends, welcome to wifi concept. Wifi concept में आप सभी का स्वागत है। तो अभी railway group D का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल चल रहा है, आप सभी को पता होंगे। और ईस्टर्न रीजन कोलकाता वालों के लिए यहाँ पर एक खुशखबरी है कि आप लोगों का जो अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल चल रही है उसका ब्लॉक डेट जारी कर दिया गया है। ब्लॉक डेट का मतलब हुआ कि अगर आप लोग का जो डेट दिया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के लिए, अगर उस डेट में किसी कारणवश नहीं जा पाते हैं, आपका कोई हो सकता है उस डेट को कोई दूसरा एग्जाम हो या फिर कहीं कोई और दिक्कतें आ गई हो जिस वजह से आप उस डेट पर एग्जाम सेंटर में नहीं पहुंच पाए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के लिए, तो उसके लिए एक ब्लॉक डेट जारी किया जाता है, जो कि अभी ईस्टर्न रेलवे कोलकाता के द्वारा यह ब्लॉक डेट जारी किया गया है। आप लोग उस ब्लॉक डेट में पहुंच करके वहां पर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल करा सकते हैं ना। तो जो भी आपका डॉक्यूमेंट और मेडिकल के डेट में नहीं पहुंच पाए हैं वो ब्लॉक डेट में ज़रूर जा सकते हैं, और जिसका भी छूट गया है वो बुलाया गया है इस डेट में। तो चलिए देखते हैं हम लोग रेलवे का नोटिफिकेशन के माध्यम से, जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है R R C Kolkata के साइड में, और उसमें हर एक जो है डिवीजन का यहाँ पर ब्लॉक डेट दे दिया है। तो चलिए देख लेते हैं। तो ये रही नोटिस जो कि रेलवे के द्वारा आपका आर आर सी के कोलकाता के साइड में दिया गया है। इस नोटिस में आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है railway recruitment cell eastern railway Kolkata, और ये जो है C N number one zero zero one दो हज़ार उन्नीस का है। Notice for reserve day, reserve day का मतलब हुआ आपका जो वही स्पेशल डे आपको दिया गया है जिसमें कि आप लोग यहाँ पर डी वी और एम ई करवा सकते हैं ना। तो notice for reserve day of D V for non P W D, non P W D का मतलब हुआ जो जनरल कैंडिडेट है या उसके लिए नोटिस है, ठीक है। This is for information to candidate that those non P W D candidate who failed to attend D V in their scheduled D V date are hereby given the last and final chance to attend D V at their scheduled D V location as per prevailing railway rules. तो बोला गया है कि आप लोगों को जो D V date दिया गया था, अगर किसी कारणवश आप लोग उस D V date में अटेंड नहीं कर पाए हैं तो आप लोगों के लिए एक ब्लॉक डेट यहाँ पर जारी किया गया है किया गया है। आप लोग इस ब्लॉक डेट में अपना उसी लोकेशन में आकर के आप अपना डी वी करा सकते हैं ना। अदरवाइज आपको फिर दोबारा कोई डेट नहीं दिया जाएगा और आपका कैंडिडेट रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग का देख सकते हैं जिसका अभी आसनसोल में था आपका डी वी, और यह चल रहा था आपका सत्ताईस फरवरी से लेकर के दस मार्च तक, है ना। सत सत्ताईस फरवरी दस मार्च तक अभी चल ही रहा है कंटिन्यू आसनसोल में डी वी। तो इनके बीच आप लोग अगर कोई भी कैंडिडेट नहीं पहुंच पाते हैं तो आप लोग के लिए एक ब्लॉक डेट दिया गया है तेरह दो दो हज़ार तेईस को। तो आसनसोल वालों का जो ब्लॉक डेट है वो तेरह मार्च को है। आप लोग यहाँ पर जा सकते हैं तेरह मार्च को और अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। हावड़ा वालों के जो है अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चौबीस फरवरी से लेकर के चौदह मार्च तक चलने वाली है।
उसके बाद जब ये ख़त्म हो जाएगी तो फिर स्पेशल आपको जो है सोलह मार्च को बुलाया गया है ब्लॉक डेट में, ठीक है। फिर मालदा की बात करते हैं तो मालदा में सत्ताईस फरवरी से ग्यारह मार्च तक यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल चलेगी और उसके बाद तेरह मार्च को मालदा में आपका बुलाया गया है नॉन पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट वाले यानी कि जनरल कैंडिडेट को ब्लॉक डेट में। तो मालदा का ब्लॉक डेट है तेरह मार्च को। उसी प्रकार सियालदा की बात करें तो यहाँ पर जो है चौबीस फरवरी से लेकर के चौदह मार्च तक यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा और इसके बाद सोलह मार्च को यहाँ पर ब्लॉक डेट प्रोवाइड करा दिया गया है। इस डेट में आप जा कर के अपना जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। अब कंचनपारा की बात करें, कचरापारा कंचरापारा की बात करें तो यहाँ पर चौबीस फरवरी से तेरह मार्च तक यहाँ पर डॉक्यूमेंट चलेगी और उसके बाद पंद्रह मार्च को यहाँ पर ब्लॉक डेट दिया गया, आप लोग इस डेट में जाकर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। लीलुआ का जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चौबीस फरवरी से सत्ताईस फरवरी से दस मार्च तक चलेगी और सत्ताईस फरवरी से दस मार्च तक लीलुआ के लीलुआ में आपका डॉक्यूमेंट चलेगी। उसके बाद तेरह मार्च को यहाँ पर भी बुलाया गया है, ब्लॉक डेट दिया गया है। जमालपुर की बात करें तो सत्ताईस फरवरी से लेकर के छः मार्च तक ही चलेगी यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जिसमें कि आपका दस मार्च को है आपका इसका ब्लॉक डेट दिया गया है। जो भी नहीं जा पाते हैं इस डेट में तो आप लोग ब्लॉक डेट में यहाँ पर पहुँच सकते हैं। तो ये आपका ब्लॉक डेट है सभी के लिए, आप लोग अपना देख लीजिएगा किस जोन का मतलब कि किस डिवीजन का ब्लॉक डेट कौन सा है और उसी डेट में आप लोग जा सकते हैं अगर नहीं गए हैं अपना डेट में तो है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नीचे दिया गया है non P W D candidate appearing in reserve day for of D V schedule come to their schedule D V venue with valid documentary proof of their absence on their scheduled date of D V and that should be either on self medical issue and examination issue only। तो यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर बात कही गई है कि जो भी जनरल कैंडिडेट हैं यानी कि जो नॉन पीडब्ल्यूडी जो जनरल कैंडिडेट है वह अपने रिजर्व डे पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं, जहां पर आपका डीवी डेट पहले डीवी सेंटर जहां पड़ा था पहले उसी सेंटर में आकर के, लेकिन आपको एक ऑथेंटिक कोई डॉक्यूमेंट लाना होगा जो कि जिसके वजह से आप लोगों ने अपना डीवी जो इस डेट में था वो डेट को छोड़े हैं। या तो आप और उस, उस डॉक्यूमेंट में सिर्फ दो ही चीज़ वहाँ पर मान्य होगी, एक तो मेडिकल इशू और दूसरा एग्जामिनेशन इशू। मतलब कि अगर उस डेट में आपका कोई एग्जाम था दूसरा, या फिर कहीं आपका मेडिकल इशू हो गया था, कोई दिक्कत आ गई थी, आपकी चोट वगैरह आ गया है, या फिर कोई दिक्कत आ गई है, तबीयत खराब हो गया, तो उस दो चीज़ों का कोई जो है आपका कागज़ लेकर के वहाँ पर जाना होगा, तभी फिर वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन होगा आपका, ठीक है। और हर एक ब्लॉक डेट जो है उसका रिपोर्टिंग टाइम जो होने वाला है दस ए एम को होगा, तो दस ए एम तक आप इस रिपोर्टिंग टाइम में जा सकते हैं। No further appeal for D V absentees candidate will be will be entertained if such non P W D candidates fail to appear in the reserved day at their respective D V venue। बोला जा रहा है अगर आप लोग उस D V venue में नहीं पहुंचते उस डेट को, तो फिर दोबारा आपको वहाँ पर दोबारा कोई डेट नहीं मिलेगा और कैंडिडेचर जो है आपका फेल कर दिया जाएगा, आपका कैंडिडेचर मान्य नहीं होगा। This notice is not for P W D candidate, ये पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए नहीं है, नॉन पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यानी कि जनरल कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। However P W D candidates are advised to keep checking the notice board of R R C E R for information instruction. और पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट वाले जो है आपका बोल रहा है कि ई आर का जो है वेबसाइट उसमें चेक करते रहिए अपना इंस्ट्रक्शन के लिए। और ये जो है आपका यहाँ पर चेयरमैन का देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग जाइए अपना डॉक्यूमेंट में अपना ब्लॉक डेट में करा लीजिए जिसका भी छूटा हुआ है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को समय समय पर मैं पहुंचाता रहता हूं। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।